दोस्तों रमश्कार हम एक बहुत वादिक यूग में रह रहे हैं पैसा बहुत मेंत्पूर्ण नेक्स्टू गड़ और कई बार हम लोग मनद करने के लिए या ब्याज किलालच में पैसा दूसरे को देते हैं और बाद में हमारे अंदर शंका पैदा होती है कि जो दिया हुआ पैसा है वो लौट भी पाएगा या नहीं तो हमारी हतेली पर कुछ लक्षन उभड़ते हैं जो इस तरफ इसपस्ट इशारा करते हैं कि पैसा वापस आएगा या मरेगा कैसे सबसे सुन्दर और इसपस्ट लक्षन ये आपकी हिरदे रेखा ये आपकी मस्तग रेखा इन दोनों के बीट एक आयताकार आकरती बनी इसको बोलते हैं ग्रेट क्वाड्रेंगल लंबाई ज्यादा और चुड़ाई कम अब अगर गुरू परवत की तरफ जो इसको डिंगल की दूरी है वो डिफेंसिव मार्ज की तरफ वाले हिस्से के मुकाबले ज्यादा है तो भी आपके पैजा मरने की परबस जंभावना यदि डिफेंसिव मार्ज की तरफ क्वाड्रेंगल की चुड़ाई वो गुरू परवत की तरफ के इससे के बराबर है या ज्यादा है तो भी पैशा मरेगा इसका बस एक ही लक्षन वो की जो आपके डिफेंसिव मार्ज की तरफ का इससा है उसकी चुड़ाई उपर वाले हिसे से यहां कम है मान लीजिए कि यह मस्तक रिखा थोड़ी सिधी जा रही है तो डिफेंसिव मार्ज की तरफ चुड़ाई कम हो गई यदि आपके हाथ में ऐसा लक्षन है कि आपका क्वाड्रेंगल डिफेंसिव मार्ज की तरफ कम चुड़ा है तो आपका पैसा कभी नहीं मरेगा बिल्कुल जिन्दाम मत करना विलंब हो सकता है लेकिन आपकी एक एक पाई वापस अवश्य ही लोटेगी तो ये चोट असतत्य आपका ज्यानर्जन अवश्य करेगा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद तैंक यूँआ झाला जूँआ